हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू यूपी गेंट क्लासे जाज के इस वीडियो में केमेस्ट्री का एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक आपको बताने जा रहे हैं जिसकों कि Henry के नियम की नाम से जानते हैं यानि Henry's law की नाम से जानते हैं हेंरी ने एक बहुत इच्छा नियम दिया था जिसका कि हमारे दैनिक जीवन में बहुत ही इपियोग होता है और यह हम देख भी सकते हैं ठीक है हेंरी के नियमा नुसार इस्थित आप पर किसी गैस की द्रहों में भी लेता है गैस के दाप की समान पाती होती है ठीक है इस्थित आप पर ठीक है यानि कॉंस्टेंट कॉंस्टेंट टेंप्रेचर पर क्या होता है दोस्तों constant temperature पर kisunkальная gas की ठीक है ? द्रो में भी लेता हूँ rad एक constant टाप पर किसी भी द्रो को अगर पानी में किसी भी gas को पानी में हम गोलते हूँ तो टीक है उसकी भी लेता हूँ उसकी जो गूलने की जो Capsity है वो किस पे निर्वर करेगी ? गैस के दाब के निर्वर करेगी ठीक है वो गैस के दाब के समान पाती होगी ठीक है जैसे जैसे हम लोग क्या करेंगे दाब को बढ़ाएंगे ठीक है जैसे जितना भी हम लोग दाब को बढ़ाएंगे गैस के दाब को जितना ज़्यादा हम बढ़ाएंगे और temperature को constant रखेंग ठीक है तो उतना ही तेजी से क्या होगा हमारा जो गैस है वो द्रो में घुल जाएगा यानि कि अगर हम प्रेसर को बढ़ाते जाएं तो क्या होगा तेजी से गैस द्रो में घुलना स्टार्ट कर देती है इस तरह हम देख सकते हैं दोस्तो एम प्रपोशनल टू पी ठीक है यानि एम क्या है मारा यहां पर देख सकते हैं घूली गैस की मात्रा ठीक है घूली गैस की जो मात्रा होती है वो प्रपोशनल होती है ठीक है प्रपोस्टनल होती है पी के यानि प्रेसर के जो भी प्रेसर हम लगाते हैं उसी प्रेसर के समानुपाती होती है या प्रपोस्टनल होता है ठीक है अब देखी यहाँ पर हम क्या करेंगे यहाँ पर अगर हम proportional sign को अठाते हैं तो एक constant लगाते हैं constant हमारा K है K को हम लोग Henry इस्थिरांग या समानुपाती इस्थिरांग के नाम से भी जानते हैं ठीक है K क्या है हमारा Henry इस्थिरांग या समानपाती इस्तिरांग और P क्या है दोस्तों गैस का दाब है ठीक है गैस पे जो हम लोग दाब फोर्स अप्लाई करेंगे ठीक है वो होगा गैस का दाब ठीक है जो जितना भी गैस पे दाब होगा उसी के अंसार क्या होगा हमारा गैस उसमें द्रो में गूलेगा ठीक है M क्या है यहां पर M है गूली गैस की मात्रा ठीक है इस तरह हम कह सकते हैं कि स्थिर्ट आप पर यानि constant temperature पर किसी द्रो की भी लेता किसी गैस की द्रो में भी लेता गैस की दाप की समान पाती होता है यानि उसके proportional होता है ठीक है और यह देखो यह ideal condition है ठीक है ideal condition ठीक है ideal condition यह दोस्तो हमारा ideal condition यानि आदर्स ठीक है जिसको हम लोग आदर्स इस्तिति में बोलते हैं ठीक है इंदी में और एक important notes है यहां पर देश्तो कि अक्री गैसों के लिए इंटां के कमान अधिक होता है च्री गैसों कौन शीं के लिए जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा होगा ठीक है जो गैसे क्रिया नहीं करती है ठीक है दुसरे उनका जो क्या होता है अस्टक पूरा होता है ठीक है उसके last orbit में पूरे इलेक्रान भरे होते हैं ठीक है अब वो क्या आता है दुसरे किसी परमाडुस एटम से क्या अबुक्रिया नहीं कर सकता है उनके साथ नहीं जूड़ सकता है ठीक है जैसे हिलियम हो गया नियान हो गया यह सब गैसे जो है ठीक है अक्रिय गैसो में आती है ठीक है अक्र यादिक होती है और जब अधिक होगी K की वैलियों तो क्या होगा अक्रिगस कम भूलेगी ठीक है देखिए दूस्तों यहां से क्या होगा अगर के को इधर जिराने दें ठीक है और इसको P को इधर बेज़ दें तो क्या हो जाएगा M by P यानि कि K क्या हो जाएगा inverse यानि 1 by P के ठीक है इसको क्या इसको अगर multiply में देखे तो इसको यह से लिख सकते है M into 1 by P यानि K के inverse proportional हो जाएगा ठीक है with क्रमान पाती होगा P ठीक है यानि कि जब pressure बढ़ेगा ठीक है या फिर K की value अगर बढ़ती है तो P की value क्या होती है घड़ती है ठीक है जब हमारा नियतांग कमान क्या होगा बढ़ेगा तो P की value यानि pressure हमारा कम होगा और जब pressure कम होगा तो दोस्तों क्या होगा कि हमारा जो gas है वो द्रौ में कम भूलेगा ठीक है इसलिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि अक्रिय गैसों के लिए हेंडरी नेतां के कमान अधिक होता है इसी वज़े से क्या होता है कि अक्रिय गैसे कम भूलती है ठीक है अक्रिय गैसे पानी में क्या होती है द्रव में क्या होती है कम भूलती है द्रव कर वे सकते हैं ठीक है और सेकेड़ नौट क्या है दूस्तों ताप बढ़ने से हेंडी नीतांग K कमान बढ़ता है ठीक है अगर हम टलशन को क्या करें बढ़ादें ठीक है तो K कमान बढ़ता है ठीक है तो इस वज़े से क्या होगा, गैसों की द्रौमी विलेता कम हो जाती है, ठीक है, और इसका एक रीजन हम लोग उदारण क्या देख सकते हैं, ठीक है, इसका एक उदारण हम अपने दैनिक जीवन में क्या देख सकते हैं, कि इसी वज़े से, ठीक है, इसी कारण के वज़े से क क्या होता है कि जली जन्तू गर्म जल की तुलना में ठंडे जल में अधिक सुविधाजनक इस्तिती में रहते हैं क्योंकि ठंडे जल में आक्सीजन अधिक गुलती है ठीक है यहां पर क्या होता है टंप्रेचर हम लोग का क्या हो जाता है कम हो जाता है ठीक है टंप्रेचर कम पड़ जाएगा तो हमारा गस जो है अधिक गूलना इस्टार्ड जाएगा यानी अक्सीजन की अगषान वे और थिक गूलने के वज़े से क्या होगा कि उनको सांस लेने में आसानी हो जाएगी ठीक है वो आसानी से सांस ले पाएंगे ठीक है दोस्तों और देखी यहां पर मैंने फिगर बनाया आपको समझने के लिए ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं यहां हमारा क्या है गैस भरा हुए ठीक है यहाँ पे हमने गैस भर दिया एक पूरा जार है ठीक है जार ही मान लेते हैं ठीक है और यह नीचे क्या है द्रव है यानि पानी है ठीक है यह हमारा गैस है इतना पार्ट ठीक है इतना पार्ट उपर का क्या है गैस है यह क्या है पानी है ठीक है यहाँ गैसे क्या हो रही है प्रेशर कम होने के वज़े से कम घुली है और नेक्स्ट फिगर में हम लोग क्या देख रहे हैं कि यह जो गैसे हैं ठीक है वो प्रेशर यानि टू बार प्रेशर है ठीक है प्रेशर यहां पर अधिक है इस वज़े से क्या हो रहा है कि पानी में लिक्व ज्यादा घुले में लिकुड में ठीक है अतर हम कह सकते हैं कि pressure बढ़ाने से क्या होगा constant temperature पर pressure बढ़ाने से ठीक है गैसों का द्रव में जो घुलना होता है वह बढ़ जाता है ठीक है अतर इस तरह से हम समझ सकते हैं कि इस्थित आप पर किसी गैस की द्रव में भी लेता गैस के दाप के समान पाती है आज के लिए इतना है दोस्तों ठीक है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ल हुआ